सनातन धर्म क्या है? सनातन शब्द सत और तत् से मिलकर बना हुआ है। दोनों शब्दों का अर्थ यह और वह है। इसका व्यापक उल्लेख यहाँ ब्रह्मास्मि और तत्वमसि श्लोक से मिलता है। इस श्लोक का अर्थ है कि मैं ही ब्रह्मा हूँ और यह संपूर्ण जगत ब्रह्मा है। इस सृष्टि के निर्माण के पश्चात भी ब्रह्मा में न्यूनता नहीं आई है। कहने का तात्पर्य यह है कि ब्रह्मा पूर्ण है। सनातन का शाब्दिक अर्थ है शाश्वत या सदा बना रहने वाला, यानी जिसका न आदि है न अंत। आसान शब्दों में कहें तो सत्य ही सनातन है। सनातन धर्म हिंदू धर्म का ही वैकल्पिक नाम है, जिसका उपयोग संस्कृत और अन्य भारतीय भाषाओं में भी किया जाता है। वैदिक काल में भारतीय उपमहाद्वीप के धर्म के लिए सनातन धर्म नाम मिलता है। पौराणिक ग्रंथों और इतिहास के मुताबिक एक समय में भारतीय उपमहाद्वीप में केवल यही एक धर्म था, लेकिन बाद में यहाँ पर धर्मांतरण की प्रक्रियाएं हुईं, जिसकी वजह से यहाँ पर कई धर्म के लोगों का वास हुआ, लेकिन आज भी विश्व का एक बड़ा वर्ग इसी धर्म में आस्था रखता है, इसलिए इसे वैदिक धर्म भी कहा जाता है। ये दुनिया के सबसे प्राचीनतम धर्म के रूप में भी जाना जाता है। भारत की सिंधु घाटी सभ्यता में हिंदू धर्म के कई चिन्ह मिलते हैं। ये धर्म कितना पुराना है इसे लेकर भी अलग-अलग दावे हैं। मान्यताओं के मुताबिक ये धर्म करीब बारह हजार साल पुराना और कुछ मान्यताओं के मुताबिक नब्बे हजार साल पुराना भी बताया जाता है। पौराणिक मान्यताओं की ओर जाएं तो पता चलता है कि सनातन अर्थात हिंदू धर्म में सबसे पहले नौ हजार सत्तावन ईसा पूर्व स्वयंभुव मनु हुए, छह छह सात तीन ईसा पूर्व में वैवस्वत मनु हुए, श्रीराम का जन्म पाँच हजार एक सौ चौदह ईसा पूर्व और श्री कृष्ण का जन्म तीन हजार एक सौ बारह ईसा पूर्व बताया गया है। सनातन धर्म मूलतः भारतीय धर्म है। वर्तमान के कलिकाल में भगवान श्री आदिशंकराचार्य जी ने इस धरा पर सनातन धर्म की पुनर्स्थापना की थी। सनातन के माध्यम से ईश्वर, आत्मा और मोक्ष का ज्ञान होता है। विज्ञान के लिए भी मृत्यु पहेली बनी है। सनातन धर्म में ईश्वर, मोक्ष और आत्मा को तत्व और ध्यान से जाना जा सकता है। इस धर्म का मूल सार पूजा, जप तप, दान, सत्य, अहिंसा, दया, क्षमा और यम नियम है। ऐसा कहा जाता है कि देवों, ऋषिमुनियों और यहाँ तक कि साधारण मनुष्य ने भी इसी मार्ग पर चलकर अपना उत्थान किया है। विकिपीडिया के मुताबिक सनातन धर्म में पांच संप्रदाय थे, जिनके नाम निम्नलिखित हैं। एक गाणपत्य, दो वैष्णव, तीन शैवदेव, चार कोटि, पांच शाक्त गाणपत्य भगवान गणेश की, वैष्णव भगवान विष्णु की, शैव मां दुर्गा की, कोटि महादेव की और शाक्त सूर्यदेव को पूजते थे। लेकिन इन सभी संप्रदायों में एकता बनी रहे, इसलिए धर्म गुरुओं ने लोगों को शिक्षा देनी शुरू की, सारे भगवान एक हैं। और इस तरह से तीन संप्रदाय गाणपत्य, वैष्णव और शैवदेव का मेल हुआ और सनातन धर्म की उत्पत्ति हुई। इस धर्म में शिवशक्ति, ब्रह्मा और विष्णु को समान माना गया है। कहने का तात्पर्य यह है कि सभी संप्रदाय के लोग सनातन को मानते हैं। इस धर्म में शास्त्रों की रचना संस्कृत भाषा में की गई है। सनातन में ओम को प्रतीक चिन्ह माना जाता है। सनातन धर्म का मूल है सत्य, अहिंसा, त्याग और परोपकार। Please support by hitting buttons like, share and subscribe.